का लास्ट अटेम्प्ट है। बहुत लोग का मसला ये है कि फॉर्म भर रहे हैं तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या करें, फॉर्म को लेके भी इशू है, क्या करें बच्चे?
सबसे पहले तो आपको धन्यवाद।
जी।
और चूँकि अभी आज हमारा टेस्ट था और लगभग टेस्ट में तीन हज़ार प्लस बच्चे शामिल हुए दोनों सेंटर मिला करके।
जी।
और कल सुबह यानी प्रत्येक रविवार को अभी जब तक एग्ज़ाम है free of cost test Ganga Ghat पर पटना कॉलेज के पीछे कदम घाट या काली घाट पर मॉर्निंग में सात से नौ रखे हैं। तो जो भी पटना के छात्र चाहें तो वहाँ टेस्ट देने के लिए आ सकते हैं one two five six two eight nine tenth तीनों क्लास का।
जी। इलेवन ट्वेल्व नहीं आ सकते?
तो अलेवन ट्वेल्थ नहीं है उसका टी आर फोर में हम रखेंगे अभी समय ज़्यादा नहीं है।
जी।
तो कल आकर दे सकते हैं। क्योंकि जितने अधिक बच्चे भीड़ में आकर टेस्ट देंगे उतना अधिक बच्चों के बीच अपना रैंक उनको पता चलेगा। तब कंपेरेटिवली पता चलेगा कि अभी हमारा तैयारी का लेवल क्या है।
क्या पूरा पटना पहुँच सकता है? जितने भी शिक्षक अभ्यर्थी पहुँच सकते हैं वहाँ पे?
कम से कम दस हज़ार बच्चे वहाँ रहेंगे तो आप समझ सकते हैं।
जी।
और जो बाहर के छात्र हैं पटना से बाहर के तो हमारा टेलीग्राम चैनल है प्लेटफॉर्म बाय नवीन कुमार सिंह। दस बजे के बाद उस पर हम क्वेश्चन अपलोड भी कर देंगे। वो उसको डाउनलोड करके प्रिंट निकाल करके ईमानदारी पूर्वक बना लें उस सेट को। और जब हम मंडे को रिजल्ट पब्लिश करेंगे तो उसमें अपना रैंक देख लें उस भीड़ में कि हमारा कहाँ पहुँच पा रहा है ईमानदारी पूर्वक सेट बना।
कितना मेहनत करना है और?
हाँ अब बात आती है आप जो बोल रहे हैं कई सारे अभी इशू हैं।
बिल्कुल।
हाँ पहला तो इशू है अटेम्प्ट को लेकर के।
जी।
अगर वास्तविक में देखा जाए तो अटेम्प्ट तो होना ही नहीं चाहिए इसमें। ज़बरदस्ती का ये अटेम्प्ट लादा गया है बच्चों पर। जब आप हाँ जब आप कंपटीशन लेकर के बच्चों का सिलेक्शन कर रहे हैं तो फिर अटेम्प्ट की बातें कहाँ से आ गई?
मैं शिक्षा विभाग जो है वो ज़बरदस्ती थोपा गया।
और किसी स्टेट में ऐसा प्रावधान है क्या? ये बिहार में ही क्यों इसका हर तरह का प्रयोग होता है?
मुझे कहीं और नहीं है, बिहार के बाहर कोई अटेम्प्ट वाला इशू नहीं है।
नहीं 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 टीचर में नहीं है। तो सब जितना भी प्रयोग करना है यहीं के बच्चों के साथ होना चाहिए। एक तो डोमिसाइल बड़ा मुद्दा है लगातार बच्चे इसको उठाते रहे हैं।
जी बिल्कुल। कि लागू किया जाए, लागू किया जाए।
हाँ और एस्टेट उससे भी बड़ा मुद्दा अभी। आप दिसंबर में फॉर्म भरा लिए हैं और इन छात्रों को आप मौका नहीं दे रहे हैं कितनी आ, कितना बड़ा नाइंसाफ़ी इन छात्रों के साथ हो रहा है स्टेट वाले बच्चों के बीच। वो आप लगातार अभी देखेंगे कि स्टेट वाले छात्र दिन में दस बार आते हैं सर हमारा क्या होगा हमारा जीवन बर्बाद हो गया ये हो गया वो हो गया। अब स्टेट के साथ में सी टेट वालों को थोड़ा आस जगह है कि पंद्रह सत्रह तारीख तक में बताया जा रहा है रिजल्ट आ जाएगा तेईस तारीख लास्ट डेट है उनको मौका मिल सकता है। डीएलएड वाले अभ्यर्थी अलग परेशान हैं चालीस हज़ार स्टूडेंट अभी डाइट डाइट में पढ़ाई कर रहे हैं डीएलएड वाले उनको भी था कि अपेयरिंग में मौका मिलेगा बीएड वाले अलग परेशान हैं। तो सरकार को अगस्त से मार्च कर दी है उनका अपना काम हो गया लेकिन बच्चे कितना परेशान हैं इनकी तनिक भी चिंता नहीं।
जी।
आप यूँ समझिए कि कई सारे अभ्यर्थी मल्टीपल एग्जाम में बैठेंगे टीचर में वन टू फाइव भी उनको देना है सिक्स टू एट भी देना है। कई सारे बच्चे हैं सिक्स टू एट देना है नाइन टेन देना है अलेवन ट्वेल्थ देना है। अब समझिए एक महीने से भी कम का समय है कैसे ये अभ्यर्थी तैयारी करेंगे? जैसे तैसे। और सबसे बड़ी बात यह है कि बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं उनका तीसरा अटेम्प्ट होने जा रहा है।
लास्ट अटेम्प्ट
लास्ट अटेम्प्ट उनको लगता है कि पिछले छः साल में एक भी vacancy नहीं आई और एक साल में ये चौथी vacancy आ जाएगी, तीसरी vacancy आ रही है,
जी। और सब सब बाजी मारने के लिए फॉर्म भरे और सबका अटेम्प्ट खत्म हो गया।
खत्म हो गया कि उनको लगता है कि हमारा करियर ही बर्बाद हो जाएगा, हमारा बीएड किया हुआ व्यर्थ हो रहा है। तो हाँ, तो ये बड़ा सा प्रश्न है कि आखिर छात्र करें तो क्या करें।
ये व्यर्थ हो रहा है।
तो बहुत सारे छात्र कहते हैं कि सर हम इस बार फॉर्म ही नहीं भरेंगे। तो मेरा उन छात्रों से कहना है, फॉर्म आप निश्चित रूप से भरिए, वहाँ दिक्कत नहीं है।
जी।
आप एग्जाम में शामिल होंगे तभी आपका काउंट किया जाएगा।
मतलब फॉर्म भरने से काउंट नहीं किया जाता है?
नहीं नहीं नहीं, एग्जाम में शामिल होंगे तभी काउंट किया जाएगा। ऐसा ही यूपीएससी वगैरह में भी होता है। तो मेरा ये कहना है कि अगर एग्जाम तक में हो सकता है कि तीन से पाँच अटेम्प्ट कर दें, लगातार चर्चाएँ चल रही है, लेकिन जब तक नहीं करती है तब तक तो हम लोग कुछ बोल नहीं सकते हैं, उसके बारे में मान नहीं सकते हैं। अगर कर दी कोई बात नहीं, आपको एग्जाम में शामिल हो जाना है। अगर नहीं करती है, लास्ट अगर अटेम्प्ट है तो उस समय सोच समझ करके शामिल होना है एग्जाम में, लास्ट अटेम्प्ट है।
जी।
लेकिन जिनका दूसरा अटेम्प्ट है उनको हम कहेंगे आप ज़रूर शामिल हों और अगस्त वाले में भी शामिल हों।
जी।
अब दूसरी बातें ये आती है जो छात्रों को सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है कि अटेम्प्ट कैसे काउंट किया जाता है।
सब्जेक्ट कौन जी। जी।
तो आप यूँ समझिए कि वन टू फाइव का तीन अटेम्प्ट अलग होगा, सिक्स टू एट का तीन अटेम्प्ट अलग होगा, नाइन टेंथ का तीन अटेम्प्ट अलग होगा और अलेवन ट्वेल्थ का तीन अटेम्प्ट अलग होगा। इसलिए कि इधर पेपर में कुछ ऐसा चीज़ दे दिया था, बच्चे कंफ्यूज कर गए।
मतलब आप मतलब आप कह रहे हैं कि अगर कोई शिक्षक अभ्यर्थी है वो वन टू फाइव में तीन बार चांस किया वो नहीं नहीं कर पाया।
बिल्कुल,
उसके बाद वो चाहता है कि इलेवन ट्वेल्व में हम चांस मारे तो क्या वो चौथी बार?
सबके लिए अलग अलग, चौथी बार मत बोलिए, सबको अलग अलग तीन अटेम्प्ट सबके लिए मिलेगा उनको, सब क्लास के लिए अलग अलग तीन अटेम्प्ट सब सबके लिए।
हाँ वो पहली बार वन टू फाइव के लिए अलग सिक्स टू एट अलग।
और जो एक बार बीएड वाले टीआरई वन में बीएड वाले को वन टू फाइव में बैठा दिया गया था तो उनमें अभ्यर्थी की कोई गलती नहीं थी, उसमें वो अटेम्प्ट आपका काउंट नहीं होगा, वो अटेम्प्ट काउंट नहीं होगा। तो इसे लेकर के इन बातों पर गौर करना। अभी बहुत बच्चे कंफ्यूजन अभी भी होते हैं कॉम्बिनेशन को लेकर के, खा, हाँ, खास करके nine ten six to eight social science में।
सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर।
तो हम उन अभ्यर्थी को अभी बता देना चाहते हैं कि जिनका बहुत बच्चों का जैसे ऑनर्स इकोनॉमिक्स है तो उनको लगता है कि इकोनॉमिक्स ही हमको रखना पड़ेगा और दूसरा पेपर हम रख नहीं सकते हैं। तो उन अभ्यर्थी को हम कहना चाहते हैं कि वो आपका क्वालिफिकेशन के लिए तीनों ऑनर्स और दोनों सब्सिडी मिला करके देखा जाता है कि कॉम्बिनेशन पूरा हो रहा है कि नहीं। लेकिन आप सब्जेक्ट रखने के लिए बाध्य नहीं है। आप हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी इस चार पेपर में से कोई भी दो सब्जेक्ट रखिए, लेकिन एक इतिहास या भूगोल उसमें जरूर होना चाहिए।
जी।
इस लेकर इकोनॉमिक्स ऑनर्स है तब भी आप हिस्ट्री पॉलिटी रख सकते हैं, कहीं कोई संशय वाली बात नहीं है।
अटेम्प्ट को लेकर तो आपने बड़ा खुलासा कर दिया जो जी जी।
हाँ, एक बात और हमको पूरा करने दीजिए। दूसरा, सिक्स टू एट में भी कॉम्बिनेशन को लेकर के बच्चों का प्रॉब्लम रहता है। अब सिक्स टू एट में क्या है कि वहाँ पर ढेर कॉम्बिनेशन बनाया गया है, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी, ये चार तो है ही, इसके अलावा psychology, sociology, home science, philosophy, इसके अलावा कॉमर्स और भी कई सारे पेपर उसमें दिए हैं। तो वहाँ पर बताया गया है कि इतने सारे सब्जेक्ट में से कोई दो सब्जेक्ट आपका है तो आप फॉर्म भरने का एलिजिबिलिटी रखते हैं। लेकिन सब्जेक्ट का वहाँ पर भी सिक्स टू एट में चयन करना है तो वही चार में से दो पेपर चयन करना है हिस्ट्री पॉलिटी इकोनॉमी ज्योग्राफी में से कॉम्बिनेशन अपने हिसाब से बनाना है लेकिन एक इतिहास या भूगोल ज़रूर होना चाहिए। और six to eight nine tenth अगर दोनों है तो एक कॉम्बिनेशन जो भी आप रखेंगे सिक्स टू एट या नाइन टेंथ के लिए अपने आप ऑटोमेटिक दोनों में सिमिलर कॉम्बिनेशन हो जाएगा। तो इन बातों पर एकदम खास करके ध्यान देना है। एक बात और बता देना चाहते हैं कि लैंग्वेज को लेकर के जैसे कि आ, अगर ऑनर्स अथवा सब्सिडी मिला के कोई लैंग्वेज सब्जेक्ट आपका है लैंग्वेज का मतलब हुआ हिंदी इंग्लिश उर्दू बांग्ला कुछ भी तो आप उसको मुख्य पेपर के रूप में आगे बढ़ा सकते हैं।
जी।
हिस्ट हम बताए ऑनर्स और सब्सिडी उसके अलावा की बात हम नहीं किए।
जी।
एक ऑनर्स होता है दो सब्सिडी होता है। इसमें कहीं पर भी लैंग्वेज है तो आप लैंग्वेज पेपर के रूप में उसको आगे सिक्स टू एट या नाइन टेंथ में बढ़ा सकते हैं। कहीं कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है।
जी, तो आपने जो बताया ये सब चीज़, उसके बाद सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि एस टी पेयरिंग वाले जो हैं वो बैठे हुए हैं कि उनको मौका मिलेगा कि नहीं, फिर बीएड वाले भी बैठे हुए हैं, डीएलएड वाले बैठे हुए हैं, उनका होगा कि मतलब मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा?
नहीं नहीं ये तो निर्णय सरकार का निर्णय अंतिम होगा। हम लोग तो आवाज़ ही उठा सकते हैं कि सरकार पर थोड़ा प्रेशर बने सरकार हमारी बात को अगर थोड़ा सा भी सुन पाए उनको अगर ये बातें समझ में आए तो निश्चित रूप से इनको मौका देना चाहिए हम यही कह सकते हैं। लेकिन देगी कि नहीं देगी ये नीतिगत फैसला।
सीटेट वाले खुश नजर आ रहे हैं।
नहीं सीटेट का तो अब दे दिया कि पंद्रह सत्रह तक में रिज़ल्ट आ जाएगा इसलिए कि उन बच्चों का खुश होना स्वाभाविक है।
ये सबसे ज़्यादा ध्यान किसमें देना है, क्योंकि आप भी जान रहे हैं कि अगस्त में परीक्षा होना था और अभी जल्दी हो रहा है, तो सबसे ज़्यादा ध्यान किस तरफ देना है?
नहीं ध्यान तो जिन बच्चों का अलेवन ट्वेल्थ है तो निश्चित रूप से ऊपर के लेवल पर सबसे ज़्यादा ध्यान देंगे क्योंकि चालीस हज़ार प्लस vacancy है।
जी।
उसके बाद nine ten six to eight one two five इसी हिसाब से अपना प्रायोरिटी वो फिक्स करेंगे उसी हिसाब से उनको ध्यान भी देना चाहिए।
मतलब कि पढ़ना क्या होगा, होता है ना कि आप हमेशा कहते हैं कि ये चीज़ पढ़ लोगे तो बेड़ा पार हो जाएगा, तो वही
नहीं नहीं देखिए क्लास सिक्स टू ट्वेल्व अब देखिए वन टू फाइव हो या सिक्स टू एट हो या नाइन टेंथ अलेवन ट्वेल्व छोड़ दीजिए। वन टू फाइव हो सिक्स टू एट हो नाइन टेंथ हो किसी का लेवल कम नहीं है। सबका लेवल उतना ही बढ़ा दिया है। आप टी आर वन में देख लीजिए वन टू फाइव का लेवल। और जिस तरीके से चेयरमैन सर बोले हैं कि इस बार एक लेवल हम बढ़ा करके ही रखेंगे तो स्टूडेंट को एनी हाउ चाहे छठा से आठवां का हो वन टू फाइव का हो नाइन टेंथ का हो मिनिमम ट्वेल्थ लेवल तक तो उनको बेहतर करना ही होगा।
मतलब कि इस बार तो कट ऑफ
इसलिए करके छठा से लेकर बारहवीं तक का N C R T S C R T दोनों पर अच्छी पकड़ आपको बनानी होगी।
पकड़ अच्छी नहीं होगी तो फिर दिक्कत लटक जाएँगे।
स्वाभाविक है कंपटीशन ज़्यादा है परेशानी बढ़ेगी।
चलिए देखिए Naveen Sir हमारे साथ मौजूद है।